बारिश देखें आप सबसे पहले तो बरसात हो रही है, it's raining like cats and dogs. ये वाइपर चला दिए देव साहब ने, वाइपर चलाना ही पड़ेगा नहीं तो कुछ दिखेगा नहीं, और देव साहब ने ठोक देनी गड्डी को। ये सामने मेरी वाइफ और मेरी प्यारी सी डॉटर बैठे हुए हैं आराम से, पैसेंजर सीट पे बैठे हुए हैं। <laughs> तो बस हम आ गए हैं। ये आप देख सकते हैं श्री सिद्धि विनायक मंदिर हम आए हुए हैं, Sector 12 Dwarka Delhi विच, ठीक है। तो ये वैसे तो ये जो रोड है ये फोर लेन रोड है, तो यहाँ पे गड्डी कितने खड़ी कर दो तुसी, कोई मसला नहीं है। लेकिन आज क्या हो गया, because it rained very heavily and it's still raining, तो थोड़ा सा पानी भरा हुआ है। तो ये गाड़ी मैंने आज उल्टी करके खड़ी कर दी है, क्योंकि ना वो फ्रंट से उतरता वहाँ पे फिर ज़्यादा पानी भरा हुआ था सामने की तरफ। मेरी बीवी और मेरी बेटी अंदर बैठे हैं। मैंने बोला कि मैं बिकॉज छतरी एक ही थी, बंदे हम तीन हैं, फ़ोन भी संभालना है क्योंकि भाई महंगा फ़ोन है, पानी वानी लग जाए दिक्कत, फिर अलग खर्चा बैठ जाता है फिजूल में ना। तो ये छतरी देख लें आप देव साहब की। <laughs> तो पहले मैंने बोला कि एक काम करते हैं Sonia, let's go by turn, पहले मैं चले जाता हूँ, मेरे बाद आप चले जाएँ। तो कहती ठीक है। मैंने बोला पहले मैं चले जाता हूँ क्योंकि ना वीडियो भी नहीं बन पाएगा, दर्शन भी नहीं हो पाएंगे फिर, क्योंकि ज़्यादा तेज़ बरसात होगी फिर तो भैया रैप अप करके देव साहब भी घर चले जाएंगे, क्योंकि इतनी बारिश में फिर ना तो वीडियो बनता है अच्छा से, लोगों ने भी सब ने फिर निकल जाना अपने घर की तरफ। सामने आप देख सकते हैं 51 फीट टॉल गणेश जी की मूर्ति है, ठीक है। यहाँ बाहर से आप जो है पूजा की सामग्री सामान वगैरह ले सकते हैं। ये दीदी सामान दे रही थी जिसमें नारियल वगैरह भी था। प्राइस मैंने नहीं पूछा, मैं पूछने लगा था but she was quite busy, तो मैंने फिर मैंने उनसे पूछा, उन्होंने जवाब नहीं दिया। शायद मेरे ख्याल में उनको सुना नहीं होगा, क्योंकि वरना तो उनको तो बेचना है, वो क्यों जवाब नहीं देंगी। फिर मैं आगे निकल गया बिकॉज बारिश तो हो रही थी। तो ये बाहर अभी हम फुटवेयर उतारेंगे। तो मैंने एक्चुअली इनका ना फेसबुक पेज है, आ, श्री सिद्धि विनायक मंदिर Sector 12 Dwarka Delhi के नाम से ना, तो मैंने उस पर देखा था फेसबुक पेज पे कि इनकी डेकोरेशन कैसी है। ये अभी यहाँ पे फुटवेयर देव साहब ने निकाल दिया, आप भी निकाल दें और आएँ चलें हमारे साथ अंदर। इसका मैं हर साल आ, आता हूँ यहाँ पे ना। तो Dwarka में यही एक है 51 feet tall statue of Lord Ganesha. तो यहाँ बाहर ये देखें आप, यहाँ पे फ्लावर्स वगैरह मिल रहे हैं, आप परचेज़ कर सकते हैं यहाँ पे और भगवान जी को चढ़ा सकते हैं आप अपनी इच्छा अनुसार। आगे शिवलिंग भी है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो बेहतरीन है मतलब सारी चीज़ें ना। आज सेवन्थ ऑफ सितंबर है, आज ही मैं जाके आया हूँ, फर्स्ट डे है गणेश चतुर्थी। अरे सबसे पहले विश करना ही भूल गया यार मैं तो। आप सबको वेरी हैप्पी गणेश चतुर्थी मेरी तरफ से और मेरी बीवी बच्चों की तरफ से आप सभी को, ठीक है। आप भी मुझे विश कर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। <laughs> मैंने विश किया है तो आपका विश करना तो लाजमी बनता है ही बनता है ना बॉस। तो ये देखें आप, ये सामने भगवान जी की मूर्ति है। ये पंडित जी थे यहाँ पे, ये जो लोग डोनेशन करना चाहें वो कर दें और जो प्रसाद चढ़ाते हैं भगवान जी को वो आप चढ़ा सकते हैं। यहाँ मैंने अम्ब्रेला रख दिया था थोड़ा सा साइड में ना। ये देखें गणेश जी की खूबसूरत प्रतिमा, खूबसूरत मूर्ति। तो आज बारिश की वजह से ये फ़ायदा होगा कि भीड़ कम है, वरना तो शाम के वक्त तो अब गणेश फेस्टिवल में तो भैया 10 दिन आपको पता ही है कितनी भीड़ होती है।
और ख़ास तौर से गणेश जी के मंदिर में ये हनुमान जी की मूर्ति है, ये माता रानी की मूर्ति है साइड में, तो ये भी मूर्ति है हमारे देवी देवताओं की। तो यहाँ भी मैंने हाथ जोड़ लिए और प्रार्थना कर ही रहा था मन ही मन में, वॉइस ओवर तो मैं घर पे बाद में आके कर रहा होता हूँ। तो बस ये दोबारा वो गणेश जी की मूर्ति देख लेते हैं और आइए अंदर की तरफ चलते हैं और मेन मूर्ति मैं आपको दिखाता हूँ। उसके पीछे शिवलिंग भी है, ये गणेश जी का वाहन चूहा है, लड्डू है, सारी चीज़ें हैं। ये देखें आप, ओम लिखा हुआ है गणेश जी के हाथों पे। तो आइए ऊपर की तरफ चलते हैं। तो मैं कह रहा था कि हाँ, मैं हर साल आता हूँ यहाँ पे, बट ये फ़र्स्ट टाइम ऐसा है कि मैं फ़र्स्ट डे ही आ गया हूँ गणेश चतुर्थी के। आज सात सितंबर है, आज से शुरुआत हुई है, तो मैं आज पहले ही दिन आ गया। मैंने बोला चलो पहले ही वीडियो डाल देते हैं आज। तो देव साहब की ये पहली वीडियो है इस साल की इस मंदिर की यूट्यूब पे, क्योंकि मैं जाने से पहले देख रहा था किसी की नहीं डली हुई थी। मैंने बोला देव साहब good job, you did good job man. तो खुद को तारीफ़ कर देनी चाहिए कभी कभार, मैं करता नहीं हूँ बट कभी कभार कर लेनी चाहिए। तो ये पीछे सेटअप था, यहाँ पे मेरे ख्याल में मंदिर का ही ये हिस्सा है। यहाँ पे जो सिक्योरिटी गार्ड साहब थे वो दो तीन खड़े होकर गुफ्तगू कर रहे थे, कुछ प्रसादम खा रहे थे। ये पीछे से भी आप मूर्ति देख लें, तो गणेश जी की मूर्ति बड़ी अच्छी है। ये आप दूर से सड़क से भी जाएंगे ना तो भी आपको ये मूर्ति इतनी खूबसूरत है, इतनी विशाल इसका भव्य रूप है कि आपकी नज़र पड़नी ही पड़नी है पाजी। ये यहाँ पे सामने शिवलिंग है, आप यहाँ पे भी जल अर्पण कर सकते हैं। अभी तो खैर बरसात हो रही थी, मैं तो अभी जल अर्पण नहीं कर पा रहा हूँ, वरना मैं हमेशा करता हूँ। नॉर्मल डे में करता है बंदा, अभी एक हाथ में छाता है, एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ। मैंने बोला अभी नहीं, अभी दस दिन है, मैं बीच में दो तीन दिन बाद दोबारा आऊँगा। आज तो मैं सिर्फ वीडियो बनाने के मकसद से आया हूँ, दो तीन दिन में मैं दर्शन लेने के मकसद से आऊँगा। उस दिन कैमरा वैमरा नहीं निकालूंगा, उस दिन फ़ोन को रखेंगे जेब में चुपचाप। ये अंकल जी थे, बड़े खूबसूरती से ये शिवलिंग पे फूलों से सजा रहे थे, बड़ा अच्छा लगा मुझे। मैंने फिर थोड़ा सा वीडियो में कैप्चर कर लिया इस चीज़ को भी ना, इतने अच्छे से लगे हुए थे, इतनी श्रद्धा भावना से, बड़ा अच्छा लगा। बस हम चल दिए। मैंने बोला जाने से पहले ना एक इस तरीके से भी शॉट ले लें ज़रा। ये भगवान जी की मूर्ति का, गणेश जी की मूर्ति बड़ी खूबसूरत नज़र आ रही है यहाँ से भी। क्या कहते हैं आप, है कि नहीं? Dwarka में अगर आप हों तो आप यहाँ आ सकते हैं। गणेश जी का ये लौता मंदिर है जहाँ पे इतनी भव्य मूर्ति है गणेश जी की। बाकी आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। बाकी देखें बरसात हो रही है तो ये देखो जी, आए हाय ज़िंदगी सेट होगी पाजी। पकौड़े शकोड़े नहीं खाए बरसात में तो क्या किया यारा। हमारी तो गणेश चतुर्थी की शुरुआत दर्शन लेने के बाद पकौड़े शकोड़े खा रहे हैं पाजी, city centre mall sector 12 Dwarka Delhi विच। Love you all, bye.